हरियाड़ा के रोहतक जिले के चिणी गाउं में एक रोचक मामला सामने आया है यहां चुनाओं हाडने वाले उमीदवार काला चेयर्मेन का जबर्दस सम्मान हुआ उमीदवार को 2.1 करोर कैस और एक लगजरी सकारपियो गाड़ी दे कर सम्मानित किया गया गाउं के लोगों ने ऐसारा रुप्याई कठा किया फिर गाउं में बड़ा समारोह रखा यही नहीं आप खाप पंच्रायत में भी हारे उमीदवार को बड़ा पद देनी की तयारी ह ग्रामीडो का कहना है कि उन्होंने गाउं में भाईचारा कायम रखने के लिए ऐसा किया इस सम्मान से ग्रामीडो ने आपसी द्वेस खत्म होगा हारे उमीदवार के सम्मान समारो और उन्हें मिली रकम की खूप चर्चा हो रही है रोह तक में पंचायती चुनाव दूसर ग्रामीडो ने सम्मान करने की बात कही थी सम्मान के बाद यह महसूस हुआ कि जो भी 20-22 साल लोगों के काम किये हैं हार के बाद भी भाईचारा उसके साथ खड़ा है जिसका प्रतीक यह सम्मान था गाउं के लोगों ने एकत्रित होकर उनका सम्मान किया गाउंचिडी 2005 तक ब्लॉक समिट के लाखन माजरा के चेयर्मेन रहे हैं वही 2010 और 2015 तक उनकी माता सरपंच रही थी इस समारो से भाईचारे का संदेश दिया गया है और उन्होंने कहा कि पहले से भी जादा लोग के साथ खड़ा रहकर काम करवाएंगे नवनिर्वाचित सरपंच जो भी वही इस से भाईचारा और भी अधिक बढ़ेगा शायद यह पहला ही ऐसा कारिक्रम होगा जिसमें हारे हुए प्रत्यासी का इस तरह सम्मान मिला गाउने सराहनी कदम उठाया है पंचाच चुनाओं में हारे प्रत्यासी धर्मपाल जब कारिक्रम में पहुंचे तो उसका भूल बाजे के साथ स्वागत किया वही इस दौरान पहुंची खाप पंचायतों ने भी सम्मानित करने का निर्ने लिया और खाप पंचायतों में महात्रपूर्ण पद देने की भी घोशना की में अपने अच्मती गाओं का भी पूरी के दिल से धन्यवाद करता हूं और काडा चेर्मैं जो हमारा अजीज है हमारा बेटा है इसको भी आशिरवात देता हूं इंका सबका गाओंका में धन्यवाद करता हूं